Ghaziabad Police का ऑपरेशन क्लीन लगातार जारी है। आए दिन पुलिस बदमाशों पर कहर बनकर बरस रही है। एक बार फिर गाजियाबाद की मसूरी पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान पुलिस ने पच्चीस हजार के इनामी बदमाश सागर को गिरफ्तार किया, जबकि दूसरा बदमाश मौके से अंधेरे का फायदा उठाकर फरार हो गया। बता दें कि थाना मसूरी पुलिस नाहल पटरी से मुरादनगर की तरफ जाने वाले पुल के पास चेकिंग कर रही थी, तभी बाइक पर सवार होकर दो अभियुक्त आते हुए दिखाई दिए, जिनको पुलिस ने रुकने का इशारा किया, लेकिन बदमाश नहीं रुके और भागते हुए पुलिस पार्टी पर फायर कर दिया, जिसके बाद पुलिस पार्टी ने भी जवाबी फायरिंग की, जिसमें सागर नाम का एक बदमाश गोली लगने से घायल हो गया, जिसके बाद घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां घायल बदमाश का इलाज चल रहा है। वहीं पुलिस ने पकड़े गए बदमाश से चोरी की बाइक और एक तमंचा बरामद किया है।
आज मसूरी पुलिस द्वारा एक पच्चीस हजार का इनामी बदमाश सागर सन ऑफ अवतार सिंह निवासी थाना जारचा जनपद गौतम बुद्ध नगर पुलिस एंगेजमेंट के दौरान गिरफ्तार किया गया है। ये एक शातिर किस्म का अपराधी है जो गैंगस्टर में थाना मसूरी क्षेत्र से वांछित भी चल रहा था। आज शाम चेकिंग के दौरान जब पुलिस द्वारा इसको रोका गया तो इसने पुलिस पर फायरिंग करते हुए भागने का प्रयास किया। जवाबी फायरिंग में इस पुलिस की गोली से ये घायल हुआ है और इसके पास से एक चोरी की मोटरसाइकिल और एक अवैध तमंचा बरामद किया गया है। अभी तक लगभग दर्जन भर लूट आदि के मुकदमे प्रकाश में आए हैं। अग्रिम कार्रवाई प्रचलित है।
पकड़ा गया बदमाश काफी शातिर किस्म का अपराधी बताया जा रहा है, जिसकी पुलिस काफी समय से तलाश कर रही थी। फिलहाल पुलिस ने घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती करा दिया और फरार बदमाश की तलाश की जा रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए गाजियाबाद से आकाश गर्ग की रिपोर्ट।